यारे बच्चो कैसे आप लोग ठीक है यहाँ पे हमारे पास एक क्यूबिक पॉलिनोमियल है 2x3, Px हमने ऐसे कंसीडर कर लिया है, x variable के साथ है तो 2x3-3x2-8x-3, इसका factorization करना है, ट्रिक से करेंगे, ठीक है और जेखतें कैसे होगा, फर्स्ट हमको यह पता होना चाहिए कि यह कितने पार्ट में इसका factorization होगा, तीन factor होगे, ऐसे हैं, ठीक है, पहले तो हमको x मिलेगा, इसके साथ कुछ भी coefficient हो सकता है, अगर alpha, beta और gamma 3 zeros हो, इसके x-alpha, x-beta, x- gamma, alpha, beta, gamma, negative हो सकता है, positive हो सकता है, beta, trick यह है, कि हमको ऐसा trial method से करना है, कि अगर x-1 या x-1 एक factor कोई हो, x-1 हो या x-1 हो, यह check करने के लिए, और क्या करते हैं, x-1 check करने के लिए, कि एक इसका factor, इस polynomial का जब factorization करेंगे, तो एक factor x-1 होगा की नहीं, उसके लिए, इसमें जितना भी coefficient है, उसको क्या कर देंगे, हम लोग, add करेंगे, अगर वो 0 के equal आगया, अगर वो 0 के equal आगया, तो समझ जाईए, कि x-1 इस polynomial के तीन factor में से एक factor है, तो हम देख रहें आपे, इसका sum की लिए coefficient का, माइनस 3, माइनस 8, माइनस 3, माइनस 11, और माइनस 3, और माइनस 14 हो गया, प्लस 2, 14 to minus 12, मतलब sum of coefficient is not equal to 0, इसका मतलब यह है, कि x-1 इस polynomial का एक factor नहीं होगा, अब बारी आगई x-1 दूढ़ने की, कि यह factor होगा कि नहीं, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए x-1 को factor दूढने के लिए, हमको करना यह है, कि जितना भी odd power वाला variable है, और जितना भी even power वाला variable है, उन दोनों के coefficient को अलग-अलग add करना है, पहले odd power क्या हो गया, यह odd power हो गया, इस पर x पर power 3 है, odd number है, x पर power कुछ नहीं तो 1 है, यह भी क्या हो गया, odd number है, यहाँ x square है, even number है, यहाँ कुछ नहीं है, तो इसको हम लोग even number ही 0 power रहेगा x पर, और even ही मानेंगे, ठीक है, तो हमारे पास odd का sum करोता हूँ, sum of odd, sum of coefficient, with odd power, कितना है, 2 और minus 8, minus 6 हो गया, क्या है, और even का minus 3 और minus 3, यह भी minus 6 हो गया, तो is equal to, equal है, sum of coefficient, coefficient, with even power, ठीक है, इसका मतलब साफ है, ऐसा हो कभी भी, तो x प्लस 1 इसका एक फैक्टर होगा, तो हम लिख सकते हैं, कि x प्लस 1 इस आफ फैक्टर ओफ पी एसा कभी भी हो, पहले तो हम यह देखेंगे, कि coefficient का sum 0 आ रहाए, ऐसा होगा, तो x minus 1 एक फैक्टर हो जाएगा, इसका, odd power वाले coefficient को add करेंगे, और even power वाले coefficient को add करेंगे, अगर दोनों इक वाला गया है, तो समझे में, चाहिक बेज़ा है डिन धी कर सकती कि एक्स प्लस वन से इसको टिवाइड कर देंगे एक्स प्लस वन से तो हमारे पास क्या जाएगा दूसरा दूसरा तरीका ये करा रहा है हम इसको द्यांसे देखी एक्स क्यूंड मैंस 8 x-3 हमको x फलस वन हर बार कितना आला क्यों एक्स प्लस वन ताकि तीनों में एक्स प्लस वन सब्सक्राइब और यह भी दिख बहुत करेंगे तो X plus 1 आने वाला नहीं है तो हम क्या करेंगे 2X Q ले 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 लेंगे X plus 1 लेने के लिए हमको यहां पर लेना परेगा 2X square तब minus 3X square से 2X square और X टा कर दिये तो इधर बच गया minus 5X square अब इन दोरों टर्म में देखिया 2X square common करेंगे X plus 1 बच जाएगा अब यहां minus 5X square है X plus 1 लेने के लिए इसको करना परेगा 8X को split करना परेगा minus 5X तो minus 5X common करेंगे तो X plus 1 बच जाएगा हर टर्म में बच जाएगा अब इसमें 8 से कितना बच गया है minus 3X 8X हो जाएगा minus 3 लास्ट जो दो टर्म बच जाएगा वो exactly X plus 1 automatic factor में बच जाएगा अब इसको 1, 2, 3, 4 4 टर्म से उसको 6 टर्म में हमने क्या कर दिया split कर दिया ताकि हर बार X plus 1 जूटे कितना जूटे? X plus 1 अब इन दोनो टर्म में जो common है इसको अलग कर दिजे 2X square common है तो बच गया X plus 1 इन दोनो टर्म में माइनस 5X common है तो बच गया X plus 1 माइनस 3 common है तो X plus 1 इन दोनों ठीक है? ये X plus 1 क्या हो गया? हमारे पास तीनों में common factor है तीनों में common factor है अब ये 6 टर्म को हमने कितने टर्म में बदल दिया 1, 2 and 3 अब 6 टर्म में X plus 1 common है X plus 1 ले रहेंगे इस टर्म में क्या बच गया? 2X square इस टर्म में क्या बच गया? माइनस 5X और इस टर्म में X plus 1 बाहर निकल गया bracket से तो क्या? अब इसको दो पास में हमने क्या कर दिया? factorize कर दिया लेकिन यहां square है अब ये quadratic polynomial में बदल गया quadratic polynomial का middle part हम लोग को split करने आना चाहिए किस पे होता है? X plus A, X plus B वाला formula पे तेक है? अब क्या होता है? X square A plus B into X plus B अब देखियांगे first into last करेंगे A into B लेना है तो माइनस 6 आ जा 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 है अब बीज वाले टॉम को इस तरह से split करना है इसका subtract हमेशा क्या है? subtract करने पे 5 आ और multiple करने पे minus 6 तो इसको तोड़ेंगे तो क्या जाएगा? X plus 1 यह 2X square हो गया minus 6X और plus X 6 x 5 6 into 1 6 और यह हो जाएगा minus 6 ठीक है? अब quadratic में split हो गया आसानी सिखिया जा सकता है अभी हो गया X plus 1 इन दोनों में 4 पार्ट में 2 दो common है वो दिखाले के बाहाद इधर 2 common है और X common है तो यहां बच गया X 2 3 जा 6 X minus 3 इसमें कुछ भी common नहीं तो जिसमें कुछ common नहीं होता है उसका उसमें 1 common होता है तो X minus 3 अब इस पार्ट को देखिए इधर तो X plus 1 सब में बाहाद निकल गया और किसमें बच गया X minus 3 और इस पार्ट में 2X plus 1 यही इसका प्रक्राइजेशन होगा आज के लिए इतना है आपका बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद